हेलो फ्रेंट्स मेरी कीचन में आपका स्वागत है आज हम बनाएंगे स्टॉफ्ट मेंगो आइस क्रीम तो शुरू करते हैं बनाना इधर कडाही में मैंने एक किलो दूद गयास पे चड़ा दिया और इसको बॉयल आना शुरू हो गया अब हम इसको थोड़ी तेर पकने देते हैं थोड़ा सा दूद लेंगे ठंडा और इसमें हम मिलक पावडर डालेंगे 4 टीजपून इससे एक बहुत ही अच्छा आइस्क्रीम का एक टेक्चर बहुत ही अच्छा आएगा इसको अच्छे से मिक्स कर लेंगे इसके साथ ही मैं 1 टीजपून इसमें कस्टर पाउडर डाल गहीं हूँ सिर्फ इसका कलर थोड़ा चेंज करने के लिए इसको अब हम अच्छे से मिक्स कर लेंगे तांकि इसमें लंज न रहें जितनी देर में हमारा दूद अच्छे से पक रहा है उतनी देर में हम जो मैंगों है उनको हम अंदर से जो इदी इसकी गुठली है वो निकाल लेंगे उपर से ऐसे कट करेंगे ऐसे चारो तरफ से इसको खाली कर लेंगे इसका पूरा पलप हमने बाहर नहीं निकालना यह देखिए मैंने जो अंदर की गुठली की उसको बिल्कुल अलग कर लिया अब हम इसके साथ इससे गुठली को बाहर निकाल लेंगे अच्छे से यह देखिए यह अंदर से हमने ऐसे इसको खाली करना है तो फिर एक कप में रख देंगे तो ऐसे ही मैं सारे मैंगो खाली कर लूँगी दूद जो अच्छे से कड चुका है अब हम इसमें जो हमने मिलक पाॉडर और विनिला एससेंस का जो हमने कस्टर पाॉडर डाला था है ONE टीस्पून अब हम इसको इसमें डाल देंगे लेकिन एक साथ इक ट्था नहीं डालना थोड़ा थोड़ा करेंगे डालेंगे और इसको हिलाते जाएंगे ताकि इसमें लंब्स ना पड़ें कि आप वैनीला कस्टेड पाउडर की जगा पे आप इसमें केसर भी डाल सकते हो केसर मेरे पास अब नहीं था तो इसलिए मैंने एक चम्मच वैनीला एसेंस का कस्टेड पाउडर डाल दिया अब हम अच्छे से इसको थोड़ा पकने देते हैं दूध हमारा अच्छे से गाड़ा हो चुक है यह देखिए अब हम इसमें कंडेंस मिलक डालेंगे अब यह बिल्कुर रेडी है अब यह बिल्कुर रेडी है हमारे आइस्क्रीम के लिए यह देखिए कितना थीक हो चुक है अब हम गयास का फ्लेम ओफ कर देंगे अगर आप चाहो तो इसमें आप ड्राइफूट भी डाल सकते हो तो अब हम इसका ठंडा होने का वीट करते हैं हमारी आइस्क्रीम की स्टफिंग है जो बिल्कुल ठंडी हो चुकी है यह देखिए कितनी क्रीमी है अब हम इसको मैंगो में भर देंगे इसको अब हम कप में रख देंगे और उपर से जो हमने इसकी कटिंग बंद की थी उससे हम इसको बंद कर देंगे यह देखिए ऐसे ही मैं सारे मैंगो रेडी कर लूँ यह यह बहुत ही टेस्टी आइस्क्रीम बनती है आप जुरूर ट्राइब करना मैंगो को भर के रेडी कर लिया अब मैं इसको फीजर में लगा दूँगी ओवरनाइट के लिए तो हम मिलते हमारी मैंगो आइसक्रीम बनके रेडी है यह देखिए अब हम इसका छिलका उतार लेंगे तो इसका अब हम छिलका उतार लेंगे अराम से देखिए मैंगो को मैंने छील लिया है अब हम इसकी कटिंग कर लेंगे यह देखिए कितनी अच्छी हमारी मंगो आइसक्रीम बनके रिडी हुई है एसी मैं सारा रिडी कर लूगी मैंगो आईbow के पीसिस गतके कर ली एंदेखिए कितनी बड़िया लग रहे है अब हम इसको सर्व कर देखे है हमारी सप्प्ट मैंगो आईश क्रीम सर्व करने के लिए रिड़ी है तो आपको यह रेस्पी कैसी लगी अगर आपको यह रेस्पी अच्छी लगी तो प्लीज लाइक करें कोमेंट करें और शेयर जूर करें तो मिलते हैं एक और नहीं रेस्पी के साथ थैंक यू